जैसे कई लोगों में एक एनालिसिस पैरालिसिस या परफेक्शन सिंड्रोम की आदत होती है उन्हें कि जब तक चीज़ें परफेक्ट नहीं होंगी मैं शुरू नहीं करूँगा। अगेन ओवर थिंकिंग से ये चीज़ परफेक्शन सिंड्रोम में कन्वर्ट होती है। उस पर अगर आप कुछ गाइड कर सकें लोगों को कि कैसे इस टाइप में से बाहर निकलें। कई लोग they want to make videos but they think कि अभी मेरा वीडियो परफेक्ट नहीं है और अभी मैं शुरू नहीं करूँगा और जब सब चीज़ें परफेक्ट हो जाएगी तब शुरू करूँगा। और फिर वो महीनों दर महीनों पोटेंशियल होने के बावजूद they are not taking action on it just because they are waiting for that perfect thing. So मैंने जो ऑब्जर्व किया ये किया कि डीप डाउन जो ये लोग परफेक्शन ढूंढते हैं they have actually fear of judgement and fear of criticism deeper level पे, fear of failure, fear of rejection, fear of embarrassment कि अगर मैंने कुछ गलत किया तो मैं भी कोई आकर के क्रिटिसाइज कर देगा।
फेलियर या
So how to deal with this, और इसको थोड़ा और आप एक्सप्लेन कर सकें अपने साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव में तो।
मेरे लिए ये थोड़ा इजी रहा है क्योंकि अ, बचपन से ही मैंने नोटिस किया है कि मैं कुछ भी बोल देती हूँ ना तो बहुत सारे लोगों को पसंद नहीं आता।
अच्छा।
ये मेरे साथ बहुत बचपन में होता है। तो आप देखेंगे कोई भी बच्चे बहुत ज़्यादा बात करते हैं, लड़कियां हैं बहुत बात करती है, तुम बहुत बात करती हो, दादी अम्मा हो तुम क्या, तो ऐसे बहुत बोलते हैं। तो आ, तब धीरे धीरे मैंने सोचा यार संभल के बोलना पड़ेगा, लेकिन मैं बोलना बंद नहीं कर सकती क्योंकि ये मेरा ट्रू नेचर है, तो फिर मुझे संभल के सोच समझ के बोलना पड़ेगा। धीरे धीरे मैंने एक इंट्रोवर्ट नेचर डेवलप किया है जहाँ पे आ, मैं किताबें ज़्यादा पढ़ती हूँ, ओके, मैं वीडियोस देखती हूँ, नई कुछ चीज़ सीखने की कोशिश करती हूँ वीडियो लर्निंग से या किसी और फॉर्मेट से। लिमिटेड फ्रेंड्स बनाती हूँ और फ्रेंड्स के साथ भी मैं वन ऑन वन बात करना ज़्यादा प्रेफर करती हूँ।
ओके।
तो ये इंट्रोवर्ट बनना ये मुझे बहुत काम आया। तो आप लोगों में से जितने भी लोग इंट्रोवर्ट है, परफेक्ट, आप अपना अकेला वाला जो समय है खुद को डेवलप करने में लगाइए, खुद को बेहतर बनने में। तो जब हम ऐसा करने लगते हैं, खुद को बेहतर बनाने में लगने लगते हैं, एक ना हमको अंदर से कन्विक्शन आ जाता है कि यार मुझे तो लग रहा है कि मैं अच्छी हूँ, मुझे तो लग रहा है मैं पहले से बहुत आगे आ गई हूँ।
राइट।
ओके, एक ये एस्पेक्ट है। दूसरा एस्पेक्ट ये है कि हमें ना कहीं पे अ, दो तरीके के फीडबैक को इम्पोर्टेंस देना पड़ता है और चाहिए। एक है एवरेज फीडबैक। तो अगर आपका एवरेज फीडबैक आपके कमेंट सेक्शन में कह रहा है सर बहुत अच्छा पॉडकास्ट था, सर इस सवाल पे तो मैंने कभी सोचा ही नहीं, ऐसा जवाब तो मैंने कभी देखा ही नहीं, सुना ही नहीं, तो अगर आपका एवरेज फीडबैक पॉजिटिव है तो आप कुछ सही कर रहे हो।
जी। राइट।
और दूसरे टाइप का फीडबैक जो इम्पोर्टेंट है वो है एक्सपर्ट फीडबैक।
जो जिस सब्जेक्ट का विशेषज्ञ है उस विशेषज्ञ ने आपको जो भी कहा है, क्या वो फीडबैक काम की है? ऐसा ज़रूरी नहीं है एक्सपर्ट हमेशा सही बोलेंगे।
हाँ।
हो सकता है एक्सपर्ट आपसे जेलस हो गए, एक्सपर्ट को लग रहा है कि आप बहुत आगे जाएंगे तो आपको गलत दिशा दिखा देंगे, ऐसा हो सकता है।
हाँ। राइट
लेकिन फिर भी एक्सपर्ट की कही हुई बात से सीखने लायक हमें कई बार बहुत मूल्यवान चीज़ें मिल जाती हैं।
राइट।
और आखिरी चीज़, अपने आप को इतना सीरियसली मत लो कि यार हम तो कुछ गलती नहीं करेंगे, हम तो एकदम परफेक्ट रहेंगे, फिर ही सब हमको पसंद करेंगे, फिर कोई हमको रिजेक्ट नहीं करेगा। क्योंकि अगर कोई आपको रिजेक्ट भी करता है, आपको तो अपने साथ रहना आना चाहिए ना।
राइट।
अगर आप अकेले आराम से रह सकते हैं तो करें लोग रिजेक्ट करें, नहीं सुने आज हमारी बात। ऐसे हमारे पहले भी बहुत सारे लोग रहे हैं जो अपने समय से बहुत आगे बात करते थे और उनकी बात कोई नहीं समझ पाता था। लेकिन अब जब हम उनकी बातें सुनते हैं, जैसे कि अब मैं देखती हूँ रजनीश की बातें, ओशो रजनीश की बातें पढ़ने वाले, फॉलो करने वाले बहुत सारे लोग हैं।
Yes, मैं खुद भी Yes.
<laughs> तो वो ज़रूर अपने समय से आगे थे, बहुत आगे थे।
और बहुत आगे थे। ओशो वाज सो रेडिकल, काफ़ी रेडिकल थे अपनी अप्रोच के अंदर।
सो रेडिकल,
And today generation is able to relate after he is gone. Now people are able to relate that what he is talking is so बिल्कुल रो है, बिल्कुल ओपन है, कोई डिप्लोमेसी नहीं है।
right, इतना बोल्ड, मतलब
उस जमाने में इतनी बोल्डनेस, कितना करेज अंदर से चाहिए that he is making enemy.
राइट, क्योंकि अभी भी अगर आप पॉडकास्ट सुनेंगे, कंटेंट सुनेंगे, आपको सब लोग सेफ खेलते हुए ही नजर आएंगे।
Yes.
सब बहुत स्वीट और अच्छी बातें कहते हैं। मैंने कौन सा अभी तक कंट्रोवर्शियल कुछ कहा है? कुछ नहीं कहा है, क्योंकि मुझे मशाल लेके लोग मेरे घर के दरवाजे तक आए वो नहीं चाहिए।
<laughs>
<laughs> ऐसा नहीं है कि मेरा कोई कंट्रोवर्शियल ओपिनियन नहीं है, मुझे वो देना नहीं है।
Right. Yes. Right. True. True.
लेकिन वहाँ पे आप सोचिए, जब एक इंसान को कोई माया नहीं है कि मेरे पीछे एक क्राउड हो, तब आपके पीछे एक क्राउड आ जाती है। इनफैक्ट आप इस दुनिया में मत रहो, आपको याद करने वाली एक क्राउड रह जाती है। आप सोचिए कि कितना पावरफुल है खुद को सीरियसली नहीं लेना।
True. So many times I've seen that ki people develop these kind of tendencies, that the, the strong fear of criticism because they were micromanaged in their childhood. कि उनके माता-पिता ने उनकी हर छोटी बड़ी गलती को ऐसा हाईलाइट करके बताया कि दे डेवलप्ड अ मॉडल कि ये जो दुनिया है they are very sensitive to mistakes and I am not allowed to make mistakes, right? So what's your perspective on that?
I know that see there are lot of speakers जिनको बहुत सारे फॉलोअर्स मिल जाएंगे क्योंकि उन्होंने पेरेंट बैशिंग की है, ओके, कि तुम्हारी पेरेंटिंग गलत हुई है, तो वो सपोर्ट अच्छा नहीं मिला है, तुम्हारे पेरेंट्स को पता नहीं था, बुद्धिमान नहीं है, ऐसा कोई करता है क्या बड़ा। फिर जब टीनेज में इंसान होता है, एडोलेसेंट में होता है, उसको वैसे ही ब्लेम करने के लिए कोई चाहिए।
कि मैं क्यों आगे नहीं हूँ, मेरे पेरेंट्स की वजह से।
फिर <laughs>
तो इंसान को वही चाहिए रहता है ब्लेम करने के लिए, लेकिन हमें कहीं पे ना ये समझने की ज़रूरत है कि हम हमारे पेरेंट्स को अगर ब्लेम कर रहे हैं तो ये वैसा ही है कि हम जिस डाली पे बैठे उस डाली को काट रहे हैं। उनको जो हो सकता था वो उन्होंने बेस्ट हमको दिया है, ये आप लिख के ले लो। आपको शायद आपके दोस्तों से कम मिला है, ओके, आपको शायद अपने रिश्तेदारों से, कज़न से कम मिला है। कि जैसे अ, इसी सप्ताह मुझे एक यू नो एक महिला से मैं काउंसलिंग कर रही थी जो बहुत उदास थी इस बात से कि उनके भाई को बड़ा एनकरेज किया गया था करियर में आगे बढ़ने के लिए और उन्होंने एक बड़ा कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम क्लियर किया था, लेकिन उनको आगे जाके पढ़ने का मौका नहीं मिला, फीस के पैसे नहीं भरे। डिलिबरेटली पेरेंट्स ने उन्हें पीछे रखा, अच्छे से उनके करियर को बर्बाद करने में कंट्रीब्यूट किया। अब उनके मन में इस चीज़ को लेके 20 साल निकलने के बाद भी बहुत मलाल है। वो हर रोज़ यही सोचती रहते, यही सोचते रहते, यस, कि अरे वो वाला उस मोड़ पे मैंने गलत टर्न ले लिया, उस मोड़ पे मेरे मेरे साथ गलत हो गया, उन्होंने मेरे साथ बुरा कर दिया, उन्होंने मेरे साथ बुरा।
एक ग्रज अंदर है।
वो भले आगे जा रही है क्योंकि गाड़ी आगे जा रही है, लेकिन वो अपने डेस्टिनेशन तक नहीं पहुंच पा रही है, क्योंकि वो अभी भी अपने दिमाग में वो पिछले वाले टर्न के बारे में सोचे जा रही है कि जहाँ गलत टर्न ले लिया था। इनफैक्ट अगर वो आगे देखेंगी तो वो जल्दी अपने डेस्टिनेशन तक पहुंचेंगी।
इस पे एक कहानी, I am just cutting एक कहानी मुझे याद आ रही है, मस्त, मैं आपके साथ शेयर करता हूँ कि एक बार दो फ्रेंड थे, तो वो फ्रेंड एक आइलैंड पे पार्टी करने चले गए।
हाँ।
अब रात को लेट तक पार्टी कर ली, अब दोनों ही नौकरी करते थे तो सुबह जल्दी भी जाना था, तो अब वो तुरंत एक डेढ़ दो बजे एकदम से याद आया कि घर भी जाना है, तो तुरंत बोट ढूंढने गए कि क्योंकि आइलैंड पे गए थे तो बोट से फेरी से वापस आना था। तो बोट ढूंढ रहे, कोई सैलरी नहीं मिल रहा, तो फिर एक बोट पड़ी हुई थी तो कहा कि खुद ही चलाते हुए, चप्पू चलाते हुए ले जाते हैं इसको।
हाँ।
तो दोनों बोट में बैठ गए और चप्पू चलाना चालू कर दिया। आधे नशे की हालत में चलाते गए चलाते गए चलाते गए, फिर एक पॉइंट पे आकर के थक गए, तो कहा कि यार अब तो ऑलमोस्ट पहुंचने ही वाले होंगे अपन, अंधेरा हो रखा है पर थोड़ी देर अब रेस्ट कर लेते हैं। तो वहीं बोट में थोड़ी देर रेस्ट कर लिया। अब सुबह छः साढ़े छः बजे टाइप नींद उठी, उजाला हुआ, नींद उठी तो वहीं आइलैंड पे थे। फिर बोले हमने तो इतने चप्पू चलाए थे, फिर कहीं पहुंचे कैसे नहीं? तो पता चला कि जो एंकर था उसको तो निकाला ही नहीं, खूंटे से बंधी हुई थी बोट। तो कई बार हम एक्चुअली अपने वो पास्ट के खूंटों से बंधे हुए ही रह जाते हैं और ज़िंदगी को चलाने का प्रयास करते हैं तो फिर फंस जाते हैं। बट फिर भी यहाँ पे अपन देखें तो पेरेंट्स के लिए क्या एडवाइस हो सकता है, स्पेशली जानबूझ के कोई पेरेंट अपने बच्चों के लिए कुछ गलत चीज़ कभी सोचता नहीं है, but many times intention is not enough.
No.
You might have best intentions, but एक्शंस ऑल्सो मैटर.
Yes.
जैसे एम एस धोनी के माता पिता ने उसे टीसी बनवा दिया, ठीक है, अब उनकी इंटेंशन तो करेक्ट थी, right, but the action was not right, ठीक है।
Right,
So many times they are not expert to make choice for you, right, they are programmed to keep you safe, they are not programmed to make you successful.
right, No.
उनका प्रोग्राम आपको सिक्योर, कंफर्ट, सेफ्टी में रखना, वो
और वो अपने प्रोग्राम्स से चल रहे हैं, उनके ज़िंदगी में उनके सीखे हुए प्रोग्राम से एक अलग जनरेशन की, वो इस जनरेशन के सारे सत्य नहीं जानते।
राइट, Yes, राइट। तो उन्हें कैसे एजुकेट किया जाए, क्योंकि मुझे ऐसा मानना है कि parenting one of the most important skill है, जिस स्किल के बारे में ऐसे ही नहीं कि हम बिना सीखे पेरेंट करना चालू कर दें। मतलब इतनी रिस्पॉन्सिबल चीज़, आप गाड़ी चलाना भी सीखते हो, बाइक चलाना सीखते हो, साइकिल चलाना सीखते हो, लेकिन पेरेंट, बच्चे को पेरेंट करने का आपका क्या एजुकेशन है? आपका एकमात्र एक्सपीरियंस है जो कि आपकी खुद की जो हुई थी।
राइट,
ऑनेस्टली हंड्रेड परसेंट तो सिर्फ वही एक्सपीरियंस है आपके पास में, बाकी किसी दूसरों के आपको बिट्स एंड पीसेस में पता है, लेकिन कंप्लीट एक्सपीरियंस तो सिर्फ एक ही है, जो आपका जो हुआ वही आपके पास में एक्सपीरियंस है।
हाँ, हाँ।
तो how we can educate them so that कई बार वो जो बच्चों को दूसरे बच्चों से कंपेयर करना है, कई बार वो जो प्रेशर डालना है उन्हें टॉप कराने का, आज बहुत सारे बच्चे टेंथ क्लास में बोर्ड एग्ज़ाम के प्रेशर से इवन सुसाइड तक कर लेते हैं, बिकॉज अब पेरेंट्स ये नहीं चाहते कि बच्चे ये करें, ठीक है, वो अपने बच्चों के लिए भला ही चाहते हैं, मगर क्या वो ऐसी मिस्टेक्स रहती हैं उनको कैसे रेक्टिफाई कर सकते हैं, उस पर अगर आप कुछ पेरेंट्स के लिए स्पेशली अगर कुछ गाइडेंस दे पाएँ।
मैं इस बात पे जाऊंगी कि पेरेंट्स गलती कहाँ से करना शुरू करते हैं, ठीक है।
जी।
जब एक बच्चा हमारे गोद में आता है, हमको मिलता है, हम तो पागल हो जाते हैं खुशियों से, ओके, दिमाग में ऑक्सीटोसिन के फव्वारे मतलब फूट रहे हैं, मतलब पागल हो रहे हैं, हर कोई उस बच्चे को लेके इतना इम्पोर्टेंस दे रहा है, इतना इम्पोर्टेंस दे रहा है, सब सही चलता है जब तक कि हम उसको ढाई साल में प्ले ग्रुप में नहीं भेजते।
हाँ। <laughs> राइट।
जो ना हमने उसको प्ले ग्रुप में भेज दिया, वहाँ से शुरू होता है कंपैरिजन। तो वो ग्रैटिट्यूड कहीं ओवरटेक हो जाती है फियर ऑफ कंपटीशन से। अरे मेरा बच्चा पीछे रह जाएगा, फिर मेरा बच्चा कुछ नहीं कर पाएगा, फिर उसको नौकरी कैसे मिलेगी, फिर वो उसकी यूनिकॉर्न कंपनी कैसे खुलेगी। <laughs>
<laughs> सभी पेरेंट्स को लगता है कि हमने जीनियस पैदा किया है, है ना, जो टॉप भी कर लेगा, एमबीए भी कर लेगा, सब कर लेगा वो, राइट।
यार हाँ, टॉप ही कर, सब कर लेगा। और सारी इतनी सारी कहानियाँ, ये जो टॉपर्स की कहानियाँ हैं वो इस तरीके से मार्केट भी तो हो रही हैं कि जहाँ पे आपको बस स्टॉप ही करना है। लेकिन असल में अगर पेरेंट्स उस ग्रैटिट्यूड को बनाए रखें कि भगवान तुमने मुझे इतना अच्छा बच्चा दिया, थैंक यू। दूसरी चीज़, अपने बच्चे के साथ यू नो थोड़ी कॉन्शियस पेरेंटिंग करे, उसको सवाल पूछे, लेकिन उसकी बात सुने और उसको इंटेलिजेंट क्वेश्चन करना शुरू करे। एक तो हम बच्चों की बातें सुनते नहीं हैं, क्यों? क्योंकि वो बहुत बकवास करते हैं। मेरी पेंसिल खो गई, उसने मेरा पेंसिल चुरा लिया, फिर उसके बाद टीचर ने मुझे सबके सामने उठा के डांट दिया, फिर उसके बाद आ, वो वाले लड़के मेरे साथ खेल ही नहीं रहे, वो लोग तो मेरे साथ इन्वॉल्व ही नहीं हो रहे, उन्होंने अपने ग्रुप में मुझे लिया ही नहीं, उन्होंने अपना अलग सा ग्रुप बना लिया है। ये सारी जो उनकी बातें हैं, सोचने जाए तो हमको बहुत बोरिंग और बकवास लगती है, लेकिन अगर हम उनकी बकवास सुनेंगे नहीं ना, तो फिर वो अपनी बातें हमको बताएंगे नहीं और एक दिन अपनी ज़रूरी बातें भी हमको नहीं बताएंगे।
Right.
तो उनकी बातें सुनना बहुत ज़रूरी है। जब हम सच में उनकी बातें सुनेंगे और फिर उनको इंटेलिजेंट सवाल करने लगेंगे, तो फिर तुमने क्या किया, फिर तुम क्या करने वाले थे, अगली बार क्या करोगे, just intelligent question, just curious intelligent questions.
Right.
तो तुम्हें क्या लगता है प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करनी चाहिए?
Right.
सो, इससे बच्चा हमारे सवाल के ऊपर बेस करके खुद अपने आप से सवाल करेगा एंड इनफैक्ट तब वो बेटर प्रॉब्लम सॉल्विंग कर सकेगा। स्कूल वाले हमारे बच्चे को सिर्फ यूनिफॉर्म बनाने में मदद करेंगे ताकि वो यू नो भीड़ में सबके साथ सबके जैसे बने रहेंगे, ताकि वो भीड़ में किसी को परेशान नहीं करेंगे, विच इज़ ओके, क्योंकि भीड़ में सबको परेशान करेंगे तो भीड़ उनको परेशान करेगी, सो दैट्स ओके।
Right.
लेकिन फिर भी भीड़ में खो नहीं जाए मेरा बच्चा, उसके लिए तो मुझे ही तैयारी करनी है, क्योंकि भीड़ ऐसी ही जगह है जहाँ पे लोग खो जाएंगे। तो मुझे अपने बच्चे को इंटेलिजेंट थिंकर बनाना है बाय आस्किंग इंटेलिजेंट क्वेश्चंस, और उनके प्रैक्टिस पे ज़्यादा जोर डालें, विक्ट्री या लॉस पे नहीं।
Right.
देखो जीतोगे तो ठीक है, जीत गए, जीतना भी किस्मत की बात है, हारोगे तो ठीक है, हार गए, कोई भी हार फाइनल नहीं है। लेकिन अगर कुछ ज़रूरी है तो वो तुम्हारा प्रैक्टिस है। तो तुम 90% लाए, अच्छी बात है, तुम यू नो 35% लाए, जैसा पढ़ोगे वैसे मार्क्स आएगा। तो लेकिन ज़रूरी ये है, आई रियली अप्रिशिएट आज तुम पढ़ रहे थे, वेरी गुड। दूसरों को बताना, अपने रिश्तेदारों को बताना, मेरा बच्चा रोज़ पढ़ता है एक घंटा, मुझे बहुत अच्छी लगती है उसकी ये आदत। मेरा बच्चा अपने रूम को एकदम ऑर्गेनाइज रखता है, सारी चीज़ें जगह पे मिलेंगी। इन सारी चीज़ों को, ये जो लाइफ स्किल्स है, इनको अगर हम अप्रिशिएट करेंगे तो बच्चा सच में जाके आगे जाके एक प्रॉब्लम सॉल्वर बनेगा। जब वो प्रॉब्लम सॉल्वर बनेगा तब जाके वो सोसाइटी को वैल्यू देगा, तब जाके उस वैल्यू की वजह से वो सक्सेसफुल ऑटोमेटिकली हो जाएगा।
Right. Beautifully explained. So I think इन पॉइंट्स पे पेरेंट्स ज़रूर ध्यान दें सो दैट एक सिविलाइज्ड और एक अच्छा सिटीजन आप देश को दे सकें। So moving on to our topic of mental health. So जैसे डिप्रेशन बहुत ज़्यादा रिसेंटली बढ़ गया है, इवन जो सुसाइड्स हैं वो भी बहुत बढ़ गई हैं। सो, कुछ ऐसे सिम्टम्स जो कई बार mental health के अराउंड इतना स्टिग्मा है कि लोग अपने इश्यूज़ क्लियरली बात नहीं करते हैं, तो क्या ऐसे कुछ सिग्नल्स होते हैं जो व्यक्ति दे रहा होता है जिसको कि वो भले ही नहीं भी बताए तो भी हम समझ सकें, उस पर अगर आप कुछ बात करें तो।
तो एक चीज़ ये है कि mental health awareness हुई है कि दिमाग बिगड़ सकता है, अस्वस्थ हो सकता है, लेकिन उस पर जो ट्रीटमेंट मोडालिटीज़ है उसमें एक्सेप्टेंस उतनी ज़्यादा नहीं आई है।
ओके।
तो कई सारे ऐसे लोग हैं जो कहेंगे यार मुझे anxiety है, मुझे मैं डिप्रेशन से गुजर रहा हूँ, तो जाओ जाके दवाई लो उसके लिए, जाओ जाके काउंसलिंग करो।
जी।
नहीं, मैं वीडियो देख के अपना डिप्रेशन ठीक करूँगा,
<laughs>
मैं रोज़ सुबह जल्दी उठूँगा, योगा करूँगा, वाटर थेरेपी करूँगा और डिप्रेशन ठीक करूँगा।
राइट।
वो सब करने से दूसरे किसी समय इंसान को मदद मिलती है, लेकिन अभी आप एक बीमारी से गुजर रहे हैं, जैसे हमको बुखार हो गया है और बुखार उतर नहीं रहा है एक हफ्ते तक, तो आप ये नहीं बोल सकते नहीं पट्टी कर लेंगे, पैरासीटामोल खा लेंगे, वो तो सब ठीक ही हो जाएगा ना, क्या प्रॉब्लम है।
राइट।
आप जाते हैं डॉक्टर के पास तो डॉक्टर बोलते हैं आपको जाओ जाके इन्वेस्टिगेशन कराओ, ब्लड टेस्ट कराओ, पता लगे कि क्या कौन सी बीमारी हो गई है। ठीक उसी तरीके से ट्रीटमेंट के लिए ओपन होना पड़ेगा। दवाई अगर लेनी पड़ेगी तो लीजिए। दवाई को लेके बहुत ज़्यादा डर है कि एक बार शुरू कर दिया तो वो रुकेगा नहीं। फिर हमारे दोस्त और वेल मीनिंग रिश्तेदार, कभी कभार हमारे फैमिली डॉक्टर्स भी, दवाई ले रहे हो साइकाइट्रिक, क्या बात कर रहे हो, नहीं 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 ये सब सब बुरी चीज़ें मत लो मत लो। फिर काउंसलिंग, ये काउंसलिंग तो हम ही करा देंगे, हम कर देंगे अपने बच्चे की काउंसलिंग, क्या ज़रूरत है किसी काउंसलर के पास जाने की।
राइट।
तो ये जो ओपननेस का अभाव है ट्रीटमेंट के प्रति, ट्रीटमेंट के प्रति एक कंजूसी है।
हम्म।